ओके, तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने RRB ALP CBT first का जो CBT वन में जो पूछा गया क्वेश्चन था उसको हम लोगों ने सेट वाइज करने की वहाँ पे कोशिश कर रहे थे, ठीक है। तो आज हमारा जो है set-4 होगा, ठीक है। इसके पहले हम लोगों ने तीन सेट को देख चुके हैं हम लोग, तो अगर आप नहीं देखें तो जाके उसको हमारी जो है प्लेलिस्ट में जाके वहाँ पे आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। और आज हमारा जो सेट होगा देखिए RRB ALP stage first का यहाँ पे जो है इतनी तारीख में शिफ्ट थर्ड का जो है हम यहाँ पे जो है इसका science में जो भी फिजिक्स केमिस्ट्री का जो क्वेश्चन बनेगा उसको हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो एक एक करके देख लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका ये है कि एम कक्ष में शामिल हो, हो सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या बता रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये क्या होता है आपको एम कक्षा में ये होता है आपका अठारह होता है। देखिए एक होता है के, फिर एक एल, फिर ये होता है आपका एम, ठीक है। तो इसमें के में कितना इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये आपके इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसमें आपको एल में कितने होता है, एट इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन। और एम में कितना होता है, ये आपके अठारह इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एम में पूछा गया था कि एम कक्ष में शामिल कितने होते हैं, ठीक है। और एक क्या होता है आपको स्मॉल एन होता है, ठीक है। इसको एक आपको जो होता है ये स्मॉल एन, एक होता है एन, यहाँ पे एल होता है, एक एम होता है, एक एस होता है, ठीक है। तो इसको जो क्या बोलता है, इसको देखिए ये मुख्य क्वांटम संख्या होता है, मुख्य क्वांटम संख्या, ठीक है, मुख्य क्वांटम संख्या होता है। और जो एल होता है इसको बोलते हैं आपको द्विगंशी क्वांटम संख्या, ठीक है, द्विगंशी क्वांटम यहाँ पे संख्या इसको बोलते हैं। और ये एम जो होता है ये इसको बोलते हैं आपको यहाँ पे जो है मैग्नेटिक क्वांटम संख्या, यानी कि उसको क्या बोलेंगे आपको यहाँ पे चुंबकीय क्वांटम संख्या, ठीक है, चुंबकीय क्वांटम संख्या इसको बोलते हैं, क्वांटम संख्या। और जो एस होता है इसको बोलते हैं आपका चक्रण क्वांटम संख्या, स्पिन क्वांटम नंबर इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं चक्रण क्वांटम संख्या, चक्रण क्वांटम संख्या, ठीक है, क्वांटम संख्या इसको बोलते हैं। और यहाँ पर देखिए ये जो आपका एस होता है इसका दो मान होता है, एक होता है प्लस वन बाई टू, एक होता है माइनस वन बाई टू, ठीक है। इसको पहले से आपको जानते होंगे। तो यहाँ पे इसका दो होता है प्लस वन बाई टू, एक होता है माइनस वन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको बेसिकली क्या पूछा था कि कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एम में कितने होता है, यहाँ पे अट्ठारह होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आगे को आपको देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं, ठीक है। तो स्वाद का पता लगाने के लिए देखिए यहाँ पहला दिया है संवेदिक अभिग्राहक, रासायनिक अभिग्राहक, घ्राण अभिग्राहक, रसवसी अभिग्राहक। तो इसको क्या बोलते हैं, ये आपका बोलते हैं रसवती अभिग्राहक, ये बोलते हैं इसको ठीक है, स्वाद का पता लगाने के लिए, ठीक है। और क्या होता है, जो स्वाद का जो पता लगाया जाता है उसमें उसमें क्या करता है, वो हमारा जो जीभ होता है वो आपका स्वाद का पता लगाता है। और जीभ में क्या करता है, जो जीभ की गति होती है, ठीक है, जीभ की जो गति होती है वो क्या करता है, आपको भोजन को भोजन को निगलने में सहायक होता है, भोजन को निगलने में निगलने में सहायक होता है, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। और जो जीभ होता है उसके बगल का जो आपका जो जो होता है, ठीक है, जीभ के बगल का जो जो जीभ के बगल से होता है जो वो क्या करता है, आपका खट्टे स्वाद का आभास होता है, ठीक है। जीभ के बगल से क्या होता है, खट्टे जो स्वाद का क्या होता है, आभास होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, जीभ की जो गति होती है भोजन को निगलने में सहायक होता है। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रसवेदी अभिग्राहक, ठीक है। ये रहा क्वेश्चन। आगे देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है कि सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट यहाँ पे जो जी होता है, ठीक है, के मूल्य की खोज किसने की थी, ठीक है। तो इसकी खोज किसने की थी, देखिए यहाँ पे आपको हेन, हेनरी कैवेंडिश है, ये है आपका, फिर ये है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका हेनरी कैवेंडिश, ये आपका हो जाएगा कि जी का जो खोज यहाँ पे है सार्वजनिक कांस्टेंट, ये इनका खोज किया थी हेनरी कैवेंडिश ने, ठीक है। और जो इसका मान होता है जी का, इसको कई बार हमने बताया, जी का जो मान होता है ये कितना हो जाएगा आपका six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square, ठीक है, पर के जी स्क्वायर, ये आपका जी का वैल्यू होता है, ठीक है। इसको आप याद रखिएगा, जी का वैल्यू ये होता है, एक होता है स्मॉल जी, ठीक है, स्मॉल जी, और तो ये क्या होता है, देखिए इसके बारे में बताए थे, ये क्या होता है आपको, जो आपको भूमध्य रेखा होता है उस पर इसका वैल्यू न्यूनतम होता है, यानी कि भूमध्य पे ये आपका जो है होता है, भूमध्य पे ये क्या होता है, न्यूनतम होता है, ठीक है। और ध्रुवों पे क्या होता है, ध्रुवों पे इसका मान जो है अधिक होता है, ध्रुवों पर इसका मान अधिक होता है, ठीक है। तो ये कैपिटल जी था आपको यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट, और ये आपका स्मॉल जी था। तो भूमध्य पर न्यूनतम होता है, ध्रुवों पर ये अधिकतम होता है, इसका मान जो होता है जी का, ठीक है। तो इसके बारे में पहले भी हम हम डिस्कस कर रहे थे। तो यहाँ पे जी का जो खोज किसने किया था, ये किए थे आपको हेनरी कैवेंडिश, इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अम्ल है जो का गुण नहीं है, इनमें से कौन है जो अम्ल का गुण नहीं है, ठीक है। तो पहला आपका अम्ल का स्वाद खट्टा होता है, दूसरा अम्ल का स्वाद कड़वा होता है, और ऑप्शन नंबर सी अम्ल क्षार के साथ मिलकर लवण बनाता है, और अम्ल नीले लिटमस को लाल में परिवर्तित कर देता है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे दिया गया, इसमें बताना है कौन सा नहीं है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी होगा कि अम्ल का स्वाद कड़वा होता है, ये इसका नहीं होगा, ठीक है। अम्ल का जो है स्वाद यहाँ पे कड़वा होता है, ये इसका नहीं होगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और एक अच्छा और जो प्रबल अम्ल होता है, ठीक है, जो प्रबल अम्ल होता है, अच्छा प्रबल अम्ल, उसका क्या होता है यहाँ पे देखिए, जो आपका क्या होता है आपका जो है ये जो अच्छा जो प्रबल अम्ल होता है ये विद्युत के सुचालक होते हैं, ठीक है, सुचालक, ठीक है। इसको भी याद रखिएगा कि यहाँ पे इस पर भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, तो ये सुचालक होते हैं, ठीक है। इसका आंसर क्या था, ऑप्शन नंबर बी अम्ल का स्वाद कड़वा होता है, ये आपका गुण नहीं होता है, ठीक है। आगे देखिए, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया कि इनमें से किस प्रक्रिया की आपको लोहे की जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित किया जा सकता है, ठीक है, तो इसमें से आपको बताना है जो ऑप्शन नंबर ए है ये है चिकनाई, ऑप्शन नंबर बी मिश्र धातुकरण है, गैल्वेनाइजेशन है और एनोडाइ-, एनोडाइजिंग है, ठीक है। तो किस कारण से किया जा सकता है, देखिए तो इसमें जो आपका जो है गैल्वेनाइजेशन, इसके कारण आपको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लोहे की जस्ता की एक कोटिंग द्वारा यहाँ पे संरक्षित किया जा सकता है, ठीक है, गैल्वेनाइजेशन से, ठीक है। इसमें होता क्या है, देखिए जैसे मान लीजिए लोहे पे जो जंग लगता है, जो जंग होता है वो किस रंग का होता है, ये भूरा कलर का होता है, ठीक है, भूरा कलर का, ठीक है। और क्या होता है यहाँ पे, इसको क्या बोलते हैं, एक बोलते हैं फेरोको फे, फे, फेरोसोफेरिस ऑक्साइड इसको बोलते हैं, ठीक है, फेरेसो फेरिक ऑक्साइड, ठीक है, फेरेसो फे, फेरिक ऑक्साइड इसको बोलते हैं जो जंग होता है, ठीक है। इसको याद रखिएगा कि जो जंग को क्या फेरेसोफेरिस ऑक्साइड, और क्या होता है आपको यहाँ पे कि जो ये आपका जो है जंग जो लगना होता है उसको क्या बोलते हैं, वो रासायनिक जो आपका परिवर्तन होता है, रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। जो जंग लगना लोहे पर होता है वो रासायनिक परिवर्तन होता है, ठीक है। और क्या होता है यहाँ पे देखिए जो ये जंग लगता है कि इसको जंग से बचाने के लिए लोहे को क्या कर देंगे आप वहाँ पे पेंट कर देंगे, ठीक है, पेंट कर देंगे। और क्या करेंगे यहाँ पे पेंट करके आप यहाँ इसको बचा सकते हैं और ग्रीज करके भी बचा सकते हैं, ग्रीज करके, ठीक है। और क्या करेंगे यहाँ पे इसको जैसे कि ऑयली कर देंगे, जैसे कि उस पर तेल लगा देंगे, ठीक है, तेल लगाकर भी उसको, तेल लगाकर, ठीक है, उसको आप जंग से बचा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका बहुत सारा है जो जंग से आप बचा सकते हैं। तो इसका जो आपको आंसर था कि इसमें से किस प्रक्रिया से लोहे की जस्ता का कोटिंग के द्वारा, तो ये क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गैल्वेनाइजेशन, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन है आपका कि ऊपर उठाए हुए हथौड़े के पास क्या होता है, ठीक है। तो वर्क पावर एनर्जी का जो हम लोग क्लास वहाँ पे देख रहे थे कार्य समय ऊर्जा की, तो वहाँ पे इस क्वेश्चन को भी हम डिस्कस किए थे। तो जो वो ऊपर जो उठाया रहता है उसको क्या होता है आपका, यहाँ पे स्थितिज ऊर्जा उसमें होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है, ठीक है। सेम एग्जाम्पल जैसे कि हम कल भी क्लास में जो बताए थे सेट टू थ्री में कि जैसे मान लीजिए आपको बांध है, बांध बांधे हैं, ये आपका वाटर है यहाँ पे, ठीक है, तो बांध बांध के वाटर का रोकना क्या होता है, ये स्थितिज ऊर्जा होती है। लेकिन इसको जस्ट खोल देंगे तो क्या हो जाएगा, ये गतिज ऊर्जा में मतलब पोटेंशियल से काइनेटिक एनर्जी में यहाँ पे चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही क्या है आपका ऊपर उठाइए हथौड़ी में क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी होता है, ठीक है। जैसे उसको प्रहार करें तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्थितिज ऊर्जा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आगे देखिए, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि जब हम आवधिक तालिका के समूहों के नीचे जाते हैं तो क्या होता है, ठीक है। तो सेलों की संख्या क्या होती है, जब उसके नीचे जाएंगे तो सेलों की संख्या आपकी बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे सेल की संख्या घट जाती है, बैलेंस इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, सेलों की संख्या बढ़ जाती है। इसका आंसर नंबर सी हो जाएगा, सेलों की संख्या क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। इसके बारे में हम जब केमिस्ट्री क्लास वहाँ पे करेंगे, ठीक है, ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, वहाँ पे अच्छे से हम उसको डिस्कस करेंगे। जबकि यहाँ पे आप याद रखिएगा इस क्वेश्चन का जो है सेल की संख्या बढ़ जाती है। अभी हम लोग ने जो है केमिस्ट्री का क्लास को नहीं किया, इसलिए थोड़ा सा आपको हो सकता है समझ में ना लेकिन आप क्या करें, इसको याद रखेंगे तो वहाँ पे हम इस क्वेश्चन के माध्यम से कॉन्सेप्ट को सीखने में मदद मिलेगी, ठीक है। इस तरह से आगे क्वेश्चन देख लेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि आपको कि दांतों में सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का जो पीएच है वो कितना होता है, ठीक है। तो मुंह का जो पीएच होता है वो आपका 5.5 होगा, तब क्या होता है, दांतों के सड़न यहाँ पे शुरू हो जाती है, ठीक है। इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 5.5, ठीक है। और जो दांत का जो सबसे कठोर भाग होता है दांत का, ठीक है, दांत का यहाँ पे कठोर भाग उसको क्या बोलते हैं, यहाँ पे आपको पहले से पता होगा, इसको बोलते हैं इनेमल, ठीक है, इनेमल, ठीक है, इनेमल उसको बोलते हैं, ठीक है। और क्या होता है यहाँ पे देखिए, ये किससे बना होता है, कैल्शियम फास्फेट से बना होता है। जो ये इनेमल होता है ये आपको कैल्शियम, यहाँ पे कैल्शियम फास्फेट से ये बना होता है, कैल्शियम फॉस्फेट से, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, ये कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है। और क्या होता है देखिए, ये इसके बारे में था, तो इसका जो पीएच मान कितना होता है 5.5, तो यहाँ पे दांतों को सड़ना शुरू हो जाता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आगे देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक एम्फोटेरिक, ठीक है, यहाँ पे बताना है एम्फोटेरिक ऑक्साइड इनमें से कौन सा है, ठीक है। तो इसमें देखिए पहला जो एल्युमिनियम ऑक्साइड दिया गया है, दूसरा आपका आयरन ऑक्साइड दिया गया, तीसरा मैग्नीशियम ऑक्साइड, चौथा आपका कार्बन डाइऑक्साइड दिया गया है, ठीक है। तो इसमें एम्फोटेरिक जो होगा ये आपका क्या हो जाएगा, एल्युमिनियम ऑक्साइड, ठीक है। इसका फार्मूला क्या होता है, aluminium oxide A L two O three, ठीक है, ये आपका इसका फार्मूला होता है ए एल टू ओ थ्री। तो इसका आंसर हो जाएगा एल्युमिनियम ऑक्साइड एम्फोटेरिक यहाँ पे ऑक्साइड होगा, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर। देखिए अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया गया है कि यदि कंडक्टर का प्रतिरोध दो गुना कर दिया जाए, ठीक है, तो विद्युत धारा आधी हो जाती है, यह किस कारण से होता है, ठीक है। तो ये किस कारण से होता है, देखिए आपका फार्मूला हम बताए थे वहाँ पे ओम का नियम जो V equals to I into R, तो यहाँ प्रतिरोध दो गुना हो जाएगा, यानी कि आई कितना हो जाएगा यहाँ पे V बाई आर होगा, ठीक है। तो ये दो, दो गुना होगा तो ये कितना हो जाएगा, इससे आधा हो जाता है जो, जो आपका करंट होता है। तो किसके हिसाब से होता है, देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो बी है आई इक्वल्स टू, यहाँ पे आई इक्वल्स टू कितना है, ये है we by are, ठीक है। तो जब आप इसको क-, आप, जब आप इसको करेंगे we equals to कितना करेंगे, V equals to I into R, ये आपका यहाँ से फार्मूला निकल के आता है, ठीक है, ओम के नियम से, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि यहाँ पे कोई विद्युत धारा आदि हो जाती है, किस कारण होता है, तो इसका हो जाएगा I equals to V by R के कारण यहाँ पे होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी आंसर सही होगा, ठीक है, इसको याद, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप आज का क्लास अच्छा लगा चैनल सब्सक्राइब लाइक शेयर करिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पे आप इसको जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ये सब्सक्राइबर हमारे जो चैनल का जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़े, ठीक है, ताकि हम लोग भी ज़्यादा यहाँ से मोटिवेट होकर उसको हम ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट जो है तैयार करें यहाँ पे अच्छा अच्छा कंटेंट, ताकि आपको एग्जाम में तैयारी के वक्त ज़्यादा उसको फ़ायदा मिल पाए, ठीक है। तो इसका जो अगला जो पार्ट होगा set-4, उसको हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much.